नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल GYAN LO में। आज हम सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर वन एक्सरसाइज 10.4 का। तो चलिए यहाँ पर क्वेश्चन ले लेते हैं। क्वेश्चन के अंदर हमें क्या दिया गया है, हमारे पास दो सर्कल हैं जिनकी रेडाई हमें दी गई है, एक तो पाँच सेंटीमीटर है, एक तीन सेंटीमीटर है, और वो जो दोनों सर्कल हैं वो इंटरसेक्ट कर रहे हैं एट टू पॉइंट्स। अब दो सर्कल जो है कब इंटरसेक्ट करते हैं दो पॉइंट पर, चलिए वो देख लेते हैं। तो एक रेडियस का सर्कल हम बना लेते हैं जिसकी पाँच सेंटीमीटर की रेडियस है लगभग, ये हमने बना लिया, इसका सेंटर ले लिया हमने ओ, और एक जो दूसरा सर्कल है वो हम बना लेते हैं, इससे छोटा सर्कल बनेगा क्योंकि उसकी जो रेडियस है तीन सेंटीमीटर की है। तो ये हमने सर्कल बना लिया। ये है हमारे पास ओ डैश, इसका सेंटर ओ है, इसका सेंटर ओ डैश है, और यहाँ पर हमें दिया गया है कि ये दो पॉइंट पर यहाँ इंटरसेक्ट करता है। मान लेते हैं ये पी पॉइंट है और यहाँ पर ये पॉइंट क्यू है, तो दो पॉइंट पर ये इंटरसेक्ट कर रहे हैं। और distance between their centre is four centimetre, यानी कि ओ से लेकर ओ डैश तक का जो डिस्टेंस हमें दिया गया है वो फोर सेंटीमीटर दिया गया है। Find the length of the common chord. अब देखिए कॉमन कॉर्ड कौन सी होगी, जो ये पी से क्यू तक होगी, ये हमें लेंथ फाइंड आउट करनी है। तो यहाँ पर क्या फाइंड आउट करना है, पी क्यू की जो लेंथ है। अब यहाँ पर ओ पी हमें दी गई है क्योंकि ये रेडियस है जो कि हमें पाँच सेंटीमीटर दी गई है। ओ डैश पी भी हमें दी गई है जो कि तीन सेंटीमीटर है, ये तीन है, ये पाँच है। अगर आप इस ट्रायंगल के अंदर देखें ओ ओ डैश पी, अगर इस ट्रायंगल को देखें O O dash P triangle को, तो यहाँ पर हमें ये एक राइट एंगल ट्रायंगल दिखती है। क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ पर जो ओ पी का स्क्वायर है, यहाँ पर ध्यान से देखिए, जो ओ पी का स्क्वायर है वो O O dash plus O dash P के स्क्वायर के बराबर है। ओ ओ डैश का square plus O dash P के स्क्वायर के बराबर है। ओ पी क्या है यहाँ पर फाइव, यानी कि फाइव का स्क्वायर क्या हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, और ओ ओ डैश कितना है फोर, फोर का स्क्वायर कितना हो जाएगा sixteen, O P O dash P कितना है थ्री, थ्री का स्क्वायर कितना हो जाएगा नाइन, यानी कि यहाँ पर देखिए twenty five equal to twenty five आता है। ये रूल कहाँ पर फॉलो होता है, जहाँ पर राइट एंगल ट्रायंगल हो। तो यहाँ पर ये राइट एंगल ट्रायंगल है, तो इसीलिए जो ये ट्रायंगल है हमारे पास, यहाँ पर लिख लेते हैं जो ट्रायंगल है ओ ओ डैश पी, ये राइट एंगल ट्रायंगल हो गई, और उसका एरिया का फॉर्मूला हमें पता है तो वो हम यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। ये क्या हो जाएगा half into O dash P into O O dash, यही होगा O dash P into O O dash, ये इसका फॉर्मूला हो जाएगा, यानी कि बेस इंटू हाइट कह लीजिए, ये हो जाएगा हमारे पास। अब ये जो है हाफ इंटू जो ओ डैश पी है ये कितना है हमारे पास थ्री है, और ओ डैश कितना है फोर है, तो यहाँ पर लिख देते हैं थ्री इंटू फोर, ये आ गया। यहाँ पर कट करते हैं तो ये कितना आ गया हमारे पास थ्री टू ज़ा सिक्स। तो यहाँ पर ये आ गया हमारा, ये एरिया आ जाएगा। एरिया हम क्या करते हैं, उसकी जो यूनिट्स होती हैं स्क्वेयर्स के अंदर लेते हैं। अब देखिए ये सेंटीमीटर है, यानी कि ये सिक्स सेंटीमीटर का स्क्वायर आ गया, तो ये एरिया आ गया हमारे पास।
अब यहाँ पर ये एरिया का फॉर्मूला है, लेकिन यहाँ पर एक एरिया का फॉर्मूला और अप्लाई कर सकते हैं। वो क्या है, अगर हम दोबारा से ट्रायंगल लें ओ ओ डैश पी, यही ट्रायंगल ले लेते हैं। यहाँ पर ये दोबारा से फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हैं, half into O O dash यानी कि ये चीज़, और क्या ले सकते हैं यहाँ पर, ये ये जो बीच वाला पॉइंट है ये ले लेते हैं एल, तो O O dash into P L भी ले सकते हैं। तो ये भी एरिया का फॉर्मूला होता है, क्योंकि ये जो बेस हो गया और ये जो है हाइट। पी एल की वैल्यू तो नहीं पता, लेकिन इस ओ ओ डैश की वैल्यू तो पता है। तो यहाँ पर ओ ओ डैश की वैल्यू कितनी है हमारे पास, ये फोर है, तो यहाँ पर फोर लिख देंगे, इंटू ये आ गया हमारे पास पी एल। यहाँ पर कटआउट करते हैं तो ये हमें क्या मिल गया, टू पी एल, यानी कि एक एरिया की वैल्यू ये आ गई। ये भी क्या है हमारे पास, एरिया का फॉर्मूला था, ये भी क्या था हमारे पास, एरिया का फॉर्मूला था, यानी कि ये जो चीज़ है ये भी एरिया है इसी ट्रायंगल का, और ये जो चीज़ है ये भी एरिया आया है। तो ये जो है दोनों को हम बराबर रख सकते हैं, यानी कि अगर हम इसको फर्स्ट रिलेशन मान लें, इसको सेकंड रिलेशन मान लें, तो हम ऐसा लिख सकते हैं two P L equal to six लिख सकते हैं, और पी एल की वैल्यू यहाँ से कितनी आ जाएगी थ्री, क्योंकि टू इससे यहाँ डिवाइड हो जाएगा, पी एल की वैल्यू थ्री आ जाती है, यानी कि हाफ हमने वैल्यू निकाल ली। हमें निकालनी थी वैल्यू पी क्यू की। अब हमें पता है, इससे पहले लेक्चर में हमने पढ़ा था पिछले क्वेश्चन के अंदर कि ये जो है ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होती है, जो पी क्यू है ओ ओ डैश की। परपेंडिकुलर बाइसेक्टर यानी कि इसको दो हिस्सों में बांटती है ओ डैश इस पी क्यू कोड को। अगर पी एल हमारी थ्री है तो ये पी क्यू की अगर वैल्यू निकालनी है तो ये दुगनी हो जाएगी इसकी, दुगनी यानी कि ये थ्री है तो टू इंटू पी एल हो जाएगी, यानी कि पी एल की वैल्यू थ्री है तो टू इंटू थ्री हो जाएगा, ये आ जाएगी सिक्स। तो जो पी क्यू की वैल्यू है वो हमारे पास आएगी सिक्स सेंटीमीटर। तो इस तरह से इसकी लेंथ जो है हम इस क्वेश्चन में फाइंड आउट कर लेंगे। तो थैंक यू वीडियो देखने के लिए, और इसी तरह की वीडियोज़ के लिए आप हमारे चैनल GYAN LO पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।